आज हम बनाएंगे सोया चंग से बहुत ही टेस्टी और डिलिश्यस सलाथ जैसे कि आप सभी को पता है कि हमारे शरीर को प्रोटीन की बहुत ही जादे जिरूर्ट होती है और सोया चंग से बहुत ही जादा प्रोटीन पाए जाता है तो आज हम बनाएंगे सोया चंग से बहुत ही टेस्टी और डिलिश्यस सलाथ जो आपके फैमिली को और बच्चों को तो ही बहुत ही पसंद आने वाली है तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पर मैंने 200 ग्राम सो और यहाँ पर एक चमच पील डाल देंगे और यह सोया चंग से को निचोड के अपनी पैन में डाल देंगे और इसे थोड़ देर के लिए चलाएंगे जिससे इसका कच्चा पन सा निकल जाएंगे पर इसे एक बॉल में निकाल लेंगे हम यहाँ पर बटर लेंगे फोड़ासा और इसमें डालेंगे हम एक बारीक कटीवी शिम्ला मिर्च एक प्याज डाल देंगे एक स्पिंग करनेंगे मैंने पिडाल देंगे और हलका सा सोटे करेंगे इसे हमें आदे मिनिट के लिए चलाना है अगर आप कच्चा खा सकते हैं तो आप कच्चा भी इसको डाल सकते हैं अब हम इसे भी काउल में निकाल लेंगे अब यहां पर मैं एक बॉल मखाने अज करूंगी यह मैंने एक छोटा बॉल लिया है वन टीस्पून वन टेवल स्पून मूंग फली डाल लूंगी थोड़ा सा बॉदीना बतिली है मैंने थोड़ा सा धनिया यहां पर तो से तीम हरी मिरचे लिये मैंने काटकर और यहां पर दो विजियम साइज के टमाटर फाइन चॉप्ट कपके ले ले लेए और यहां पर मैंने थोड़ी सी इमली इसको मैंने भीगोकर इसका पल्क निकालकर ले लिया है अगर आपको ज्यादा खटा पसंदे तो आप इमली डालिए नहीं तो इसे ओट भी कर सकते हो एक टेबल स्पूम मैं यहां पर पिशी हुई चीनी डाल दूगी एक से दो टेबल स्पूम मैं यहां पर कर्ड डाल दूगी मैं यहां पर एट करूंगी आदा चमच काली मिर्च स्वाद मसाल चाट मसाला काला नमक एट करूंगी और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे अगर आप अपनी बोरिंग वाली सलाज से अगर आप डाइट पर हैं तो यह वाली सलाज को आप ट्राए कर सकते हो यह देखिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है तो फ्रेंट्स यह देखिए मेरे सैलेट बनकर त्यार है अगर आपको मेरे सोय चंस की सैलेट बसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और कमेंट करें थैंक यू